Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो देखिए ये फिजिक्स का एक चैप्टर है। ये देखिए चैप्टर नंबर सेवन फिजिक्स, इसमें properties of solid and liquid. तो जो सॉलिड एंड लिक्विड से रिलेटेड कुछ इसमें इस चैप्टर में पढ़ाए गए हैं। जैसे देखिए इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ें कुछ हैं, आप, आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट ये हैं। इलास्टिक बिहेवियर, कुछ आप इलास्टिक बिहेवियर पढ़ लेंगे, स्ट्रेन के इस स्ट्रेस और स्ट्रेन के बारे में पढ़ लेंगे, हुक्स लॉ के बारे में, यंग मॉडुलस और बल्क मॉडुलस, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। एक पास्कल लॉ भी है इसमें इंपॉर्टेंट है। फिर स्ट्रोक लॉ भी आप पढ़ लेंगे, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाने के चांस हैं। फिर उसके बाद सरफेस टेंशन क्या होता है, बबल्स क्या होते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। इतने चीज़ें इसमें इंपॉर्टेंट है। और बात करें कि heat transfer, heat transfer, conduction, convection और रेडिएशन, ये तीन चीज़ इंपॉर्टेंट है। तो इतने चीज़ें इस चैप्टर में इंपॉर्टेंट है। तो चलिए हम लोग इस वीडियो में इलास्टिक बिहेवियर के बारे में पढ़ेंगे, स्ट्रेस स्ट्रेन के बारे में पढ़ लेंगे, हुक्स लॉ के बारे में पढ़ लेंगे और Pascal law, stroke law, stroke law भी पढ़ लेंगे इस वीडियो में। तो काफ़ी चीज़ें हम लोग इस वीडियो में कवर करेंगे और जो बचेगा नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। तो देखिए जो भी स्टूडेंट Bsc Nursing की तैयारी कर रहे हैं या फिर आप पैरामेडिकल की तैयारी कर रहे हैं, तो देखिए दो हज़ार चौबीस में आपको सिलेक्शन तो लेना ही है। तो सिलेक्शन लेने के लिए आपको पढ़ना पड़ेगा और पढ़ने के मीन्स ये समझ के चलिए, आप ये मत सोचिए कि क्वेश्चन पेपर मतलब एग्जाम देने जाएंगे तो टुक्का लग जाएगा, मतलब माइनस मार्किंग रहेगी नहीं और गेस लग जाएगा, सिलेक्शन हो जाएगा। ऐसा कुछ होने वाला है नहीं अगर आप पढ़ेंगे नहीं, अच्छे से पढ़ेंगे तभी आपका, कहते नहीं है लक आपका कब चांस देता है, जब आप पढ़ेंगे, आप उस लायक रहेंगे तभी। तो वैसे तो एक्सेप्शन होता है। तो चलिए आप अच्छे से पढ़ाई करिए, दो हज़ार चौबीस में सिलेक्शन लीजिए। तो चलिए हम लोग इस वीडियो में कवर करते हैं। जो भी स्टूडेंट AIIMS की और Atal Bihari Vajpayee, RUHS Rajasthan, Maharashtra, Haryana, Uttarakhand, कहीं से भी आप Bsc Nursing का एंट्रेंस एग्जाम दे, देने जा रहे हैं तो सिलेबस सब सेम है। ये सब एनसीईआरटी की पैटर्न की सब ये सिलेबस है, तो आप फॉलो कर सकते हैं। चलिए हम लोग टॉपिक पे चलते हैं। ये अच्छे से हर एक पॉइंट को और वीडियो को अगर लाइक नहीं किए हैं तो आप लाइक कर लीजिए भाई। फिफ्टी थर्टी ट्वेंटी परसेंट तो लाइक होना ही चाहिए, सभी तो लाइक करेंगे नहीं, कुछ तो एक्सेप्शन है ना, वो इसी के लिए बने हुए हैं कि वीडियो को देखेंगे लाइक नहीं करेंगे, तो उनकी बात छोड़िए। आप अगर लाइक करना है, वीडियो देखना है तो आप प्लीज़ लाइक कर लीजिए। चलिए देखिए पहले यहाँ पे elasticity, कुछ elasticity से टर्मिनोलॉजी, elasticity का मीन्स आप समझ रहे हैं कि नहीं। कोई चीज़ elasticity मतलब ऐसा लग रहा है कि लचीला चीज़ है, उसमें क्या है elasticity पोजीशन है, मतलब वो अगर उसको खींचा जाएगा फोर्स लगा के तो वो फैलेगा, तो वही elasticity होती है। अभी जैसे जैसे वीडियो देखेंगे हर एक पॉइंट समझ जाएंगे और लास्ट में हम लोग दो चार दस क्वेश्चन भी कर लेंगे। ये देखिए डिफार्मिंग फोर्स, डिफार्मिंग फोर्स क्या होती है। कोई भी फोर्स मान लीजिए ये क्या है, ये एक रॉड है, ये एक देखिए रॉड है। अब इस पर अगर फोर्स लगाया जाएगा ना तो इसमें कुछ चेंजेज होंगे। ये मान लीजिए, ये देखिए, ये नेक्स्ट में ये चेंजेज हो गई, इतना चीज़ें ये डिफरेंट हो गया, तो इतना तो चेंजेज हो गया ना। यही डिफॉर्मिंग फोर्स इसी को बोला जाता है कि ये जो चेंजेस करवा देता है, कोई भी फोर्स लगाइए और किसी पर फोर्स लगाइए उसमें चेंजेज हो। देखिए it is force applied on a body, किसी बॉडी पे डिफॉर्मिंग फोर्स लगाया जा रहा है, produce in change in normal position, और वो अपने नॉर्मल पोजीशन से उनके चेंज हो जाए। Of the of the molecule of the body, उस बॉडी के मालिक्यूल में which result in change in the configuration of the body either in length, या लेंथ में चेंज हो जाए, या वॉल्यूम में चेंज हो जाए, या फिर शेप में चेंज हो जाए। Then the force applied is called deforming force. उस जो फोर्स अप्लाई किया जाता है उसी को डिफॉर्मिंग फोर्स बोला जाता है। तो ऐसा फोर्स अगर अप्लाई किया जा रहा है किसी पे तो उसके शेप में, उसके लेंथ में, उसके वॉल्यूम में अगर चेंज हो रहा है तो उसी को डिफॉर्मिंग फोर्स बोला जाता है। दस डिफॉर्मिंग फोर्स, इस प्रकार deforming force one which when applied change in the configuration of the body. किसी कोई भी बॉडी हो, कोई भी उसके क्या उसके चेंज, उसके कॉन्फ़िगरेशन चेंज हो जाए तो वही चीज़ है। अब देखिए एक चीज़ ये है, अगर मान लीजिए ये क्यूब, क्यूब बनाना जान रहे हैं ना, क्यूब ऐसे बनता है क्यूब। अब ये क्यूब बन गया। अब ये मान लीजिए एक बार हम आपसे ये चीज़ पूछ लें कि ये क्यूब है, अब ये क्यूब है, अगर इस पर मान लीजिए फोर्स लगा रहे हैं हम, क्यूब में फोर्स लगा रहे हैं, अब ये क्यूब जो हो गया ये ऐसा छोटा हो गया, एकदम छोटा सा क्यूब बन गया। तो अगर, अगर ये छोटा सा क्यूब बन गया तो अगर हम पूछें आपसे कि अगर इस क्यूब में चेंजेज हुआ है तो क्या किस चीज़ में चेंज हो, हुआ है, शेप में कि साइज में? शेप तो भाई इसका क्यूब ही है ना, तो शेप में थोड़ी चेंज हुआ है, ये तो साइज में चेंज हो गया ना, साइज छोटा हो गया, कि साइज छोटा हुआ ना कि इसका शेप, शेप नहीं चेंज हुआ, शेप क्यूब ही है। तो ऐसे ही नेक्स्ट में देखिए इलास्टिसिटी। इलास्टिसिटी क्या चीज़ होती है ये चीज़ आप समझ लीजिए। Elasticity the property of the body is regain its original configuration. Length हो गया, वॉल्यूम हो गया, शेप हो गया। When, when the deforming force are removed is called elasticity. Elasticity ये चीज़ है, मान लीजिए ये एक रॉड है, अब इस रॉड पे मान लीजिए ये फोर्स आप लगा रहे हैं, अब ये इधर का फोर्स लगाए, इधर फोर्स लगाए, अब ये क्या हुआ है, ये इतना इसका लेंथ बढ़ गया, अब इतना इसका लेंथ बढ़ गया, ये हो जाता है एरिया हो गया, ये हो गया आप फोर्स हो गया, फोर्स लगा रहे हैं, और ये टोटल लेंथ हो जाता है, टोटल लेंथ हो जाता है। अब ये टोटल लेंथ इसमें बढ़ गया, मान लीजिए फोर्स लगाए, फिर अगर आप फोर्स को हटा देते हैं तो फिर ये अपने साइज पे यहाँ तक फिर रिगेन कर लेता है, वापस कर लेता है, वही इलास्टिसिटी कहलाती है। The property of the body, elasticity की प्रॉपर्टी होती है body the regain the original configuration, length, volume, shape when the deforming force are removed is called elasticity कहते हैं। परफेक्टली इलास्टिक बॉडी क्या होती है? परफेक्टली मतलब पूर्णतया। A body is which regain its original configuration immediately and completely after the removal of Deforming force from it is called perfectly elastic body. Perfectly elastic body का मीन्स होता है किसी भी वो किसी पे आप फोर्स लगा रहे हैं और उसको फोर्स को आप फिर हटा दे रहे हैं डायरेक्टली, फिर तुरंत वो अपना पोजीशन, अपना शेप और साइज जैसे पहले था उसी की तरह वो रिगेन वापस आ जाए तो परफेक्टली होती है। और परफेक्टली प्लास्टिक बॉडी देखिए, परफेक्टली इलास्टिक यहाँ है, यहाँ पे प्लास्टिक है, प्लास्टिक रिगेन नहीं करती है भाई। देखिए परफेक्ट, परफेक्टली प्लास्टिक, ये body which does not regain its original configuration at all one the removal of deforming force from it's called perfectly plastic body. देखिए पुट्टी जैसे हो गया, पुट्टी हो गया जो दीवार में लगाए जाते हैं, मड कीचड़ हो गया, पैराफिन्स बैग्स आते हैं, are the example of nearly perfectly plastic body के ये एग्जाम्पल हैं। तो ये चीज़ हो गया, यहाँ पे नोट में दिया गया है। In fact no body, no body is perfectly elastic या perfectly plastic, only the degree of elasticity और ये सब हटाइए। नेक्स्ट में यहाँ पे स्ट्रेस देखिए, स्ट्रेस भी इम्पॉर्टेंट हो जाता है, स्ट्रेस से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। स्ट्रेस को हम लोग सिग्मा से शो करते हैं। अभी स्ट्रेस क्या है, स्ट्रेस और एक स्ट्रेन दोनों इंपॉर्टेंट है। तो अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि स्ट्रेस पहले आया कि स्ट्रेन, तो स्ट्रेन आता है पहले भाई, पहले स्ट्रेन ही आया था। देखिए स्ट्रेस क्या होता है, when a deforming force, when stress क्या होता है, when a deforming force is applied on a body, कोई मान लीजिए बॉडी है, कोई ये वस्तु है, इस पे फोर्स डिफॉर्मिंग फोर्स वो बाहर से एक्सटर्नल फोर्स लगाया जा रहा है, it change in the configuration of the body. अब इसमें अगर फोर्स लगा रहे हैं तो इसमें चेंज हो गए by a changing a normal position at the molecule या फिर एटम्स ऑफ द बॉडी, ये result in internal restoring force, जो इंटरनल इसके रिस्टोरिंग फोर्स होते हैं comes into play which tend to bring the body back to initial, initial क्या, initial configuration. This internal restoring force acting per unit area is of deform body is called stress. अरे यार स्ट्रेस कुछ है नहीं, देखिए कोई बॉडी है, स्ट्रेस को ऐसे आप जान सकते हैं, स्ट्रेस, स्ट्रेस, स्ट्रेस को सिग्मा से शो करते हैं। ये या फोर्स जो होता है क्या होता है, रिस्टोरिंग फोर्स, रिस्टोरिंग फोर्स अपान क्या हो जाएगा, per unit cross section area मान सकते हैं। ये देखिए, तो ये फार्मूला आप नोट कर लीजिए, क्वेश्चन अगर इस पे बनेगा तो क्वेश्चन पूछा जाएगा। स्ट्रेस, यहाँ एफ की वैल्यू आपका फोर्स का वैल्यू आपके क्वेश्चन में मिल जाएगा और एरिया सेक्शन की वैल्यू आपका क्वेश्चन में मिल जाएगा। आप डायरेक्ट लगाएंगे, ये क्वेश्चन आपका स्ट्रेन के ऊपर सॉल्व हो जाएगा। तो ये आप फार्मूला आप नोट कर लीजिए, stress equal to restoring force upon area, ये इंपॉर्टेंट है।
यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ चीज़ें कुछ लिखी गई हैं। Stress, there is no permanent change, इसमें परमानेंट चेंजेज नहीं होते हैं। In the configuration of the body in the absence of plastic behaviour, restoring force is equal and opposing opposing to the external deforming force applied thus. ये जो एक्सटर्नल फोर्स लगाए जाते हैं ना, ये रिस्टोरिंग फोर्स क्या होती है? रिस्टोरिंग फोर्स किसी बॉडी पे आप मान लीजिए डिफॉर्मिंग एक्सटर्नल फोर्स आप लगा रहे हैं तो उसके अपोजिट में तो जो इसका रिस्टोरिंग, जो रिस्टोरिंग फोर्स होता है वो भी तो लगाता है, तभी तो अगर रिस्टोरिंग अंदर से रिस्टोरिंग फोर्स अपोजिट फोर्स नहीं लगाएगा तब तो ये एकदम ब्रेक हो जाएगा, चुकनाचूर हो जाएगा भाई, बेकार हो जाएगा, तो ये भी लगाता है। आ, तो ये चीज़ है। अब यहाँ पे देखिए स्ट्रेस, स्ट्रेस को सिग्मा से शो करते हैं फिजिक्स में जब आप पढ़ेंगे तो ये चीज़ हो जाएगा external deforming force upon area. तो ये भी आप फार्मूला देख लीजिए और नोट कर लीजिए। यहाँ पे देखिए कुछ यहाँ से भी क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव बन जाते हैं। यूनिट ऑफ स्ट्रेस, स्ट्रेस की यूनिट क्या होती है? स्ट्रेस की यूनिट होती है S I unit of stress is newton per metre square, ऐसे भी इसको लिखा जा सकता है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। अगर यहाँ पे पर अपान नहीं लगाएंगे तो न्यूटन मीटर स्क्वायर माइनस में यहाँ लग जाएगा। तो ये देख लीजिएगा न्यूटन मीटर स्क्वायर या फिर पास्कल बोलेंगे। और अगर सीजीएस में देखेंगे system is dyne upon dyne upon centimetre square and dimensional formula of stress. अब डायमेंशनल फार्मूला कैसे ये निकाला गया है, ये देखिए M L minus one T minus two, ऐसे डायरेक्ट आप जान सकते हैं कि यूनिट स्ट्रेस की क्या होती है। यहाँ पे देखिए ये दिया गया है ना, न्यूटन दिया गया है, न्यूटन क्या दिया गया है, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर दिया गया है। अब न्यूटन का आपको, न्यूटन क्या है, न्यूटन एक फोर्स है, M L T minus two force का क्या होता है, M M L T minus two. ये सब चीज़ें बताई गई हैं, अगर समझ आप वीडियो देखे होंगे तो सब चीज़ें रिवाइज किया करिए तभी याद आएगा। अब देखिए न्यूटन क्या होता है, न्यूटन फोर्स होता है, फोर्स की बीमा क्या होती है, M L T minus two होता है। मीटर, मीटर किस में नापते हैं, लेंथ में नापते हैं, तो यहाँ मीटर स्क्वायर है, यहाँ लेंथ में स्क्वायर कर दीजिए। अब यहाँ पे देखिए एल, एल के पावर टू है, जब ये ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा, यहाँ मल्टीप्लाई कर सकते हैं, एल के पावर माइनस टू हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे आपके पास एक एल है तो एक एल इसमें में से माइनस कर देंगे तो एक ही तो माइनस बचेगा, एल माइनस वन ही तो बचेगा। तो ये क्या हो जाएगा, एम एल माइनस वन और टी माइनस टू, ये पूरा आपका स्ट्रेस का क्या हो जाएगा, स्ट्रेस का डायमेंशन यही तो है, यही तो निकाला गया है। तो ऐसे आप निकाल सकते हैं, अगर आपको यूनिट पता है ना तो आप आसानी से निकाल पाएंगे। और यूनिट कैसे पता होगा, आप जब वीडियो देखेंगे या फिर आप बुक से पढ़ेंगे तभी आप चीज़ें क्लियर कर पाएंगे। तो ये हो गया। अब टाइप ऑफ स्ट्रेस, कुछ स्ट्रेस के टाइप भी होते हैं। देखिए स्ट्रेस के टाइप, स्ट्रेस क्या चीज़ें हैं, स्ट्रेस मैंने बता दिया आपको, अ, क्या, अ, क्या बताया था, फोर्स अपॉन एरिया। तो ये चीज़ नॉर्मल स्ट्रेस होते हैं, टेंसाइल स्ट्रेस। टेंसाइल स्ट्रेस मतलब जो फोर्स खींच के, मतलब कहते नहीं है खींच के, जो खींचे से, अभी आगे चलिए नॉर्मल पहले स्ट्रेस देखिए। When a deforming force act normally over a area of a body then is internal restoring force setup per unit area of the body is called normal stress. Normal stress can be divided into following categories. अब नॉर्मल स्ट्रेस को क्या किया गया है, डिवाइड किया गया है टेंसाइल स्ट्रेस में। टेंसाइल मतलब खींचने से, कंप्रेस मीन्स दबने से। अब देखिए यहाँ पे tensile, there is an increase in the length, या कोई हो मान लीजिए इसके लेंथ में क्या हो रहा है, लेंथ में इसके चेंजेज हो रहे हैं, लेंथ ज़्यादा हो रहा है या फिर एक्सटेंशन मतलब फैलना ही होता है। Of the body in the direction of the force, जिस, जिस तरफ फोर्स लगाया जाए उसी तरफ चेंज हो लेंथ में या फिर एक्सटेंशन हो बॉडी में। Applied the stress up to this called tensile stress उसको कहेंगे। अब ये देखिए कंप्रेसिबल, कंप्रेसिव स्ट्रेस होता है। If there is a decrease in length of the wire or compression of the body is due to force applied. मान लीजिए कोई चीज़ है, इस पर फोर्स अप्लाई कर रहे हैं, अब ये कंप्रेस करके कैसे हो जा रही है, एकदम छोटी हो जा रही है, तो ये इसको क्या कहेंगे, उसको बोलेंगे कंप्रेसिव स्ट्रेस भी बोलेंगे। यहाँ पे देखिए नोट में कुछ लिखा गया है, that tensile and compressive stress can also be term as longitudinal stress. इसी को दोनों को, ए, कौन से कंप्रेसिव स्ट्रेस को एंड टेंसाइल स्ट्रेस को आल्सो टर्म, इसको लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस नाम भी दिया जाता है, क्योंकि जब लॉन्गिट्यूडनल, अ, स्ट्रेस होता है ना तो उसमें, उसमें क्या होता है, कंप्रेसिबल स्ट्रेस भी होता है और टेंसाइल स्ट्रेस भी होंगे, दोनों देखने को मिलेगा। एक देखिए हाइड्रोलिक स्ट्रेस है जिसको प्रेशर के थ्रू होता है। Hydraulic, hydraulic stress when a solid body undergo change in volume without any change its geometrical shape, उसके शेप में कोई नहीं चेंज होगा, वॉल्यूम में चेंज होगा। On a applied the force perpendicular to every point on the surface of the body, then the restoring force per unit area in the body is called hydraulic stress. Hydraulic stress is generally possible when, तब जब सॉलिड स्फेरिकल बॉडी सॉलिड हो और वो क्या गोला बॉडी हो, स्फेरिकल हो, it is placed in fluid और वो फ्लूइड में रखा गया हो, फ्लूइड में रखा गया हो अंडर हाई प्रेशर में, तब ये अप्लाई हाइड्रोलिक स्ट्रेस अप्लाई होगा। में टेजेंटियल शेयरिंग, ये देखिए एक और आ गया टेजेंटियल और शेयरिंग स्ट्रेस। शेयरिंग स्ट्रेस क्या होती है, मान लीजिए एक बॉडी है, ये मान लीजिए एक प्लेट रखा गया है, एक प्लेट नीचे रखा गया है, अब आप ऊपर इधर फोर्स लगा रहे हैं तो ये तो ब्लॉक इधर चला जाएगा, ये अपना इधर चला जाएगा, तो शेयरिंग स्ट्रेस वाली होती है। व्हेन ये deforming force acting tangent, tangentially to the surface of the body produce change in the shape of the body without any change in volume. Volume में कोई चेंज नहीं होता है, शेप में चेंज हो जाता है। Then the stress setup in the body is called tangential stress. Stress is scalar quantity. ये जो स्ट्रेस होती है कैसी क्वांटिटी होती है, स्केलर क्वांटिटी होती है। स्केलर क्वांटिटी ये आप एकदम अच्छे से देख लीजिएगा, स्केलर क्वांटिटी कौन होती है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो स्ट्रेस जो होती है वो क्या होती है, स्केलर क्वांटिटी होती है और डायमेंशन लेस होता है। तो ये चीज़ हो गया, डायमेंशन लेस नहीं होता भाई, डायमेंशन तो होता है, ये डायमेंशन लेस नहीं होता है। Stress it is tensor quantity भी बोल सकते हैं। कभी-कभी पूछता है कि जो स्ट्रेस होता है वो कौन सी क्वांटिटी होती है, तो टेंसर क्वांटिटी। नेक्स्ट में ये देखिए स्ट्रेन, अब ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो स्ट्रेन क्या चीज़ें होती हैं, स्ट्रेन देखिए, the ratio, the strain, the ratio of change in configuration of the original configuration is called strain. Strain beings the ratio of two like quantities has no units and dimension. अब इसके देखिए, हाँ, स्ट्रेस के स्ट्रेन जो होता है, स्ट्रेन, स्ट्रेन की ना तो यूनिट होती है ना तो डायमेंशन होता है, डायमेंशन होती है, तो ये दोनों नहीं होते हैं। अब स्ट्रेन होता क्या है, स्ट्रेन चेंज इन डायमेंशन। मान लीजिए कोई, कोई बॉडी है, तो अगर ये यही एक एग्जांपल ये ले लीजिए, अगर ये एग्जांपल है तो मान लीजिए change in configuration, change in dimension, अगर इसके लेंथ में जो चेंज हो गया, लेंथ में चेंज हो जाए और ओरिजिनल डायमेंशन जो इसका ओरिजिनल कॉन्फ़िगरेशन जो ए, ये मान लीजिए कि कोई फोर्स लगाया गया है, change in configuration of the original configuration is called stress. कोई फोर्स लगा के इसके लेंथ में चेंज कर दिया गया, पहले ये एल था ये, फिर उसके बाद लेंथ बढ़ गया, डी एल चेंजेज हो गए, तो इसका इतना चेंजेज हो गया। यही चीज़ कह रहा है चेंज इन कॉन्फ़िगरेशन, जितना ये चेंज हो रहा है किसमें से चेंज हो रहा है, ओरिजिनल लेंथ में। तो ये देखिए आप लिख लीजिए strain equal to change in configuration upon original configuration, original length में से जितना चेंज होगा उसको ऊपर रखेंगे। तो ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो क्वेश्चन यहाँ से इसको स्ट्रेन को किससे शो करते हैं, इसको एप्सिलॉन not से शो किया जाता है। इसमें ऐसे भी आप नोट कर सकते हैं, deforming force, D F O R, deforming, deforming upon क्या हो जाएगा, ओरिजिनल डायमेंशन। तो ये भी इम्पॉर्टेंट है, इसका आप समझ लीजिए। और क्वेश्चन अगर आएगा तो इम्पॉर्टेंट हो जाएंगे। इम्पॉर्टेंट क्या हो जाएंगे, आपको डिफॉर्मिंग जितने लेंथ में चेंज होगा उसको ऊपर रखेंगे और जो ओरिजिनल लेंथ रहेगा उसको नीचे रख देंगे, क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। क्वेश्चन अगर पूछा जाएगा तो आप अच्छे से देखेंगे। और इसकी यूनिट क्या होती है, यूनिट जो होती है हैज़ नो यूनिट और डायमेंशन भी नहीं होते हैं, तो यूनिट लेस होती है, डायमेंशन लेंस ये भी टेंसर क्वांटिटी होती है। तो ये भी इम्पॉर्टेंट है, अच्छे से देख लीजिएगा। स्ट्रेन के टाइप के होते हैं, लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन होते हैं।
इसका आप देख सकते हैं longitudinal change in length, length में जो चेंज हुआ ओरिजिनल लेंथ में, और वॉल्यूम में चेंज इन वॉल्यूम में और ओरिजिनल वॉल्यूम, तो सब सेम है। आप जो चेंजेज होंगे उसको ऊपर रखेंगे और जो ओरिजिनल रहेगा उसको नीचे रखेंगे, बस इतना ही आपको जानना है। अब देखिए शेयरिंग स्ट्रेन आ गया, शेयरिंग स्ट्रेन वही चीज़ है, deforming force produce change in the shape of body without changing the volume, volume में कोई चेंज नहीं होगा और उसके शेप में चेंज हो जाएगा। ये देखिए ब्लॉक, दो ब्लॉक रखे गए हैं, अब एक ब्लॉक उधर खींचा जा रहा है, ये देखिए फोर्स लगा के ये फिक्स्ड है तो इधर ये खींच जा रहा है, वही चीज़ है। एंगल रेडिएशन, ये सब चीज़ हो जाएंगे। शेयरिंग स्ट्रेन अगर आपको देखना है तो इसको देखिए थीटा से शो किया जाता है और डेल्टा एल बाई एल, ये डेल्टा एल क्या है जो चेंज होता, चेंज हुआ होगा और जो एल पूरा था पहले से, तो ये चीज़ हो जाएगा। नेक्स्ट में देखिए इलास्टिक कुछ लिमिट होती है, ये भी देख लीजिएगा। इलास्टिक लिमिट ऐसा तो है नहीं कि आप खींचते जाएंगे वो अपना बढ़ता ही जाएगा, लेंथ में चेंजेज होते जाएंगे। एक पोजीशन ऐसा आएगा कि वो इलास्टिक लिमिट वहाँ पे ख़त्म हो जाती है ना, कोई भी वस्तु हो। Elastic limit is the upper limit of deforming force up to which the deforming force is removed. The body regains its original form completely and beyond, अगर उसके ऊपर आप खींचते हैं which deforming force is increase, तब भी आप डिफॉर्मिंग फोर्स एक्सटर्नल फोर्स लगाते ही जा रहे हैं तो दी बॉडी is लूट लूज कर देती, लूज कर जाएगी इट्स प्रॉपर्टी ऑफ elasticity, तो इलास्टिसिटी की प्रॉपर्टी लूज हो जाएगी एंड गेट्स परमानेंटली डिफॉर्म, और परमानेंटली डिफॉर्म हो जाएगी। हाँ सही चीज़ है। अगर कोई आप रबड़ ले लीजिए, मान लीजिए आप खींच रहे हैं, कोई भी रबड़ को खींच रहे हैं, ऐसा तो है नहीं कि वो खींचते चले जाएंगे बढ़ता चला जाएगा। एक बार ऐसा है कि रबड़ को इतना खींच देंगे कि अब, अब वो अपने ओरिजिनल पोजीशन पे आ ही नहीं पाएगा, तो वही इलास्टिक एक लिमिट होती है। अब हुक्स लॉ, ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। हुक्स लॉ क्या है, हुक्स लॉ पढ़ लीजिए यहाँ से, ये हुक्स एक साइंटिस्ट का नेम ही रहा होगा, तो उन्होंने अपने नाम पे एक लॉ दे दिया। अब उन्होंने क्या, एक हुक्स लॉ एक स्मॉल, स्मॉल डिफॉर्म फॉर्मेशन है, एक मतलब छोटी सी इसमें क्या है, छोटा सा चेंजेज हुआ था। ये देखिए जैसे it is the basic law elasticity, elasticity का एक बेसिक लॉ है। It is state that the extension produce in wire, wire में जो एक्सटेंशन प्रोड्यूस होता है directly proportional to the local attach to its, thus according to Hooke's law. ये देखिए हुक्स लॉ के according extension directly proportional load हो जाएगा। तो ये हुक्स लॉ था। हुक्स लॉ क्या हो गया, जितना स्ट्रेस होगा उतना स्ट्रेन होगा। तो ऐसे भी आप लिख सकते हैं हुक्स लॉ को ऐसे stress S T R E double S, stress directly proportional strain, S T R A I N. तो ये चीज़ भी आप नोट कर लेंगे, ये हुक्स लॉ का ये नियम ही है। जितना आप एक्सटेंशन, जितना आप स्ट्रेन करेंगे, जितना फैलेगा, जितना आप लोड उस पर करेंगे उतना ही वो फैलेगा। तो स्ट्रेस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल स्ट्रेन, ये चीज़ हो जाएगा।
अब ये देखिए however this proportionally hold good, ये सब दिया गया है। Limit call the elastic limit यहाँ दिया गया है। इलास्टिक लिमिट अकॉर्डिंग टू, ये देखिए according to modified form Hooke's law, Hooke's law को ये देखिए मॉडिफाई किया गया है। स्ट्रेस इक्वल टू स्ट्रेन, ये फार्मूला आप लिख लीजिए। Stress equal to constant and strain, ये आप फार्मूला लिखिए मत लिखिए, तो ये फार्मूला इंपॉर्टेंट है, ये आप लिख सकते हैं। एक बार ऐसे एक डायग्राम, एक क्वेश्चन आप जब लगाएंगे तो क्वेश्चन एक मिल जाएगा। ये एक डायग्राम टाइप है, यहाँ पे strain S T R A I N strain दे दिया गया, यहाँ पे स्ट्रे यहाँ पे स्ट्रेस दे दिया गया। अब ये ग्राफ एक बना दिया गया सीधा एकदम। अब यहाँ पे पूछा जा रहा है, यहाँ पे ओ दे दिया गया, यहाँ पे ए दे दिया गया, फिर यहाँ से भी ऐसे रिगेन कर दे B and C, A B and C. तो ये पूछा जाता है कि ओ से लेके ए तक क्या है, ओ से एल ए से ओ से लेके ए तक यहाँ पे क्या शो हो रहा है। तो यहाँ पे इलास्टिक बिहेवियर शो होता है कि इलास्टिक बिहेवियर, क्योंकि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है ना। देखिए यहाँ पर स्ट्रेन भी बढ़ रहा है और स्ट्रेस भी बढ़ रहा है, दोनों बढ़ रहा है। तो ये इलास्टिक ओ ए तक इलास्टिक बिहेवियर है, लिख लीजिए ओ ए तक क्या है, इलास्टिक बिहेवियर है। फिर उसके बाद अगर यहाँ से पूछा जाए ए बी सी तक क्या है, तो ये नॉन इलास्टिक बिहेवियर है, नॉन इलास्टिक बिहेवियर, तो ऐसे आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट में देखिए यहाँ पे एक साइंटिस्ट के नाम से एक चीज़ आप और पढ़ सकते हैं, पॉइजन्स रेशियो आप पढ़ सकते हैं। पॉइजन्स रेशियो एक साइंटिस्ट ही रहे होंगे, उन्हें अपने नाम पे पॉइजन्स एक रेशियो दे दिए। पॉइजन्स रेशियो किससे शो करते हैं, सिग्मा से शो किया जाता है। इसमें देखिए पॉइजन्स रेशियो अगर आपको समझना है तो ये देखिए एक बेलनाकार आप ऐसे एक बना सकते हैं, यहाँ से आप चीज़ें समझ सकते हैं। तो ये चीज़ आप बना के फिर ये देखिए एक्सटर्नल फोर्स, ऊपर से फोर्स लगा दीजिए। अब यहाँ से जब फोर्स आप लगा रहे हैं, नीचे भी फोर्स लगा रहे हैं, तो ये फिर कुछ चेंजेज हो जाएंगे, ये, ये कुछ चेंजेज हो जाएंगे, यहाँ पे लेंथ में कुछ इंक्रीजमेंट हो जाएगा। तो ये देखिए इतना लेंथ आपका जो बढ़ जाता है, ये क्या इसको बोल सकते हैं, इसको डेल्टा एल जो चेंजेज हो रहे हैं इसमें लेंथ, फिर उसके बाद चेंज। अब देखिए इसमें जब खींचेंगे तो यहाँ पर भी तो चेंजेज आएंगे, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी चेंजेज हो जाएंगे, इसके वॉल्यूम में भी चेंजेज आएगा, लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन भी होगा और लेटरल स्ट्रेन भी आएंगे। तो ये सब जो चेंजेज होते हैं तो यही चीज़ें इन्होंने बोला था पॉइजन्स रेशियो में। तो ये डेल्टा आर मान लीजिए, ये जो चेंजेज हो जाता है, ये इतना चेंजेज जो हो जाते हैं। तो अब इसमें पॉइजन्स रेशियो में आपको lateral strain upon longitudinal strain, ये फार्मूला आपको पता नोट डाउन कर लेने हैं। इफ लेंथ इंक्रीज, अगर लेंथ इंक्रीज हो रहा है then the radius of wire decrease. तो मैंने बताया था कि उसका जो रेडियस है, ये रेडियस, इसका ये वाला रेडियस भी क्या कर जाएगा, डिक्रीज कर जाएगा अगर लेंथ ऊपर जाएगा। नेक्स्ट में Poisson's ratio is unitless and dimensionless quantity. तो ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि पॉइजन्स रेशियो जो होता है उसकी यूनिट कितनी होती है, तो वो डायमेंशन लेस होता है, तो डायमेंशन लेस क्वांटिटी होती है। ये इंपॉर्टेंट है, ये आप अच्छे से देख लीजिएगा।
फिर उसके बाद यहाँ इफेक्ट एनिलिंग, हाँ एनिलिंग थोड़ा सा आप देख सकते हैं कि एनिलिंग क्या चीज़ें होती हैं। Annealing result increase in the plasticity of the material due to formation of large crystal grains, hence the elasticity of the material decrease, तो उसी को एनिलिंग कहा जाता है। अगर उसकी annealing result increase the plasticity की मटेरियल, कोई भी मटेरियल है उसकी प्लास्टिसिटी इंक्रीज है, किसके कारण, लार्ज क्रिस्टल गेन के कारण इलास्टिसिटी ऑफ मटेरियल डिक्रीज हो जाएगी। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ एक चीज़ इंपॉर्टेंट है, ये चीज़ देख लीजिए। इलास्टोमर क्या होते हैं, इलास्टोमर मतलब इलास्टिसिटी किसकी कितनी है। Elastomer these are those material, वो material for which stress and strain variation is not straight line में नहीं होता है, विद इन द इलास्टिक कुछ लिमिट होती है। ऐसा नहीं है कि आप खींचते चले जाएंगे और स्ट्रेन स्ट्रेन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है तो वो बढ़ता ही चला जाएगा, कुछ लिमिट होती है। दीज कोई भी मटेरियल हो, these material do not obey Hooke's law law over most of the region. अब हुक्स लॉ तो बोले थे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, बढ़ता ही चला जाएगा। Such material have no plastic range, the breaking point of lies just close to each. अब यहाँ पे देखिए ये इंपॉर्टेंट है, डक्टाइल मटेरियल। डक्टाइल मटेरियल क्या होता है और एक होता है ब्रिटल। यहाँ देखिए ब्रिटल मटेरियल होता है। यहाँ पे मान लीजिए, जैसे एक मैं पहले आपको फिगर बना के दिखा देता हूँ, पहले पढ़ लीजिए। Ductile material, these are those material, वह material which show large plastic range, large plastic range show करते हैं बियॉन्ड इलास्टिक लिमिट, मतलब बियॉन्ड इलास्टिक लिमिट के beyond. For such materials is breaking point is widely separated from the point of elastic limit. अगर खींचे, खींचते चले जाएंगे तो वो ब्रेक हो जाएगी। Such material can be used making spring, जैसे स्प्रिंग है, सीट है, एग्जाम्पल ऑफ डक्टाइल मटेरियल। अब डक्टाइल क्या है, डक्टाइल मीन्स होता है उसको खींचते आप चले जाएंगे, टूटता नहीं है, वो फैलता रहेगा। आर कॉपर, जैसे कॉपर हो गया, सिल्वर हो गया, आयरन हो गए, ये सब सीट होती हैं। अगर इनको आप खींचेंगे तो टूटेगा नहीं, डक्टिलिटी उसमें बहुत अधिक होती है। तो ब्रिटल मीन्स ब्रेकडाउन हो जाता है। जैसे यहाँ पे देखिए एक फिगर आप बना सकते हैं, ये स्ट्रेन हो गया ऊपर और यहाँ पे स्ट्रेस हो गया, तो ये चीज़ है। मान लीजिए यहाँ पे ऐसे कोई चीज़ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल बढ़ती चली जा रही है, फिर उसके बाद ऐसे आप चली जा रही है। अब इसको देखिए यहाँ डक्टिलिटी आ गई, D U C T I L I T Y. यहाँ देखिए ब्रेक नहीं हो रहा, खींचते जा रहे हैं लेकिन ये ब्रेक नहीं हो रहा, टूटेगा नहीं, ये फैलता रहेगा। और यहाँ पे स्ट्रेस, लेकिन यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अगर ऐसे खींचेंगे ना तो यहाँ पे ब्रिटल ब्रेक हो जाएगा, ब्रिटलनेस आ जाएगी, तो यहाँ ब्रेक हो जाता है अगर इसको ऐसे खींचेंगे। एक तरफ आप सिर्फ स्ट्रेस की तरफ ले जाएंगे। नेक्स्ट में ब्रिटल मटेरियल देखिए, ब्रिटल मटेरियल क्या होता है, these are those material who show very small plastic range beyond elastic limit, such materials break point lose close the elastic limit, तो ये ब्रेक हो जाता है। एग्जाम्पल में ब्रिटल मटेरियल कास्ट आयरन हो गया, ग्लास हो गए, ये खींचेंगे तो टूट जाएगा।
यहाँ पे एक क्वेश्चन है, इसको आप सॉल्व करिए, क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करिए, यही इंपॉर्टेंट है आपके लिए। द प्रॉपर्टी ऑफ मटेरियल, कोई भी प्रॉपर मटेरियल की प्रॉपर्टी है, due to which regain the original shape, अगर आप उसको खींचते हैं तो ओरिजिनल शेप में आ जाता है। Size when load is remove is called, अगर वो लोड को आप जो आप फोर्स लगाए हैं उसको अगर आप रिमूव कर लेते हैं, हटा लेते हैं, तो उस मटेरियल की प्रॉपर्टी है क्या वो रिगेन कर जाती है, तो उसको क्या कहेंगे, इलास्टिसिटी, विस्कोस, विस्कोसिटी या फिर प्लास्टिसिटी। प्लास्टिसिटी तो वापस नहीं आती है, विस्कोसिटी भी नहीं, elasticity. Option number first correct हो जाएगा। इसका आप थोड़ा सा दिया गया है, यहाँ पर एक्सप्लेन किया गया है, इसको आप देख लीजिए। When an external force is applied to original body, there is change in length, volume and shape. When the external force are removed, हटा दिया गया external force को, जो force लगाया गया था, तो बॉडी क्या हुआ, टेंड टू रेंज, वो अपने रिगेन कर लेती है, वापस आ जाती है ओरिजिनल शेप एंड साइज में, तो उसको क्या बोलेंगे, उसको बोलेंगे इलास्टिसिटी। वही चीज़ उसमें क्वेश्चन में दिया गया था, तो इम्पॉर्टेंट था, अच्छे से आप देख लीजिए। नेक्स्ट को नेक्स्ट क्वेश्चन ये देखिए, ये क्वेश्चन आप लगाइए, यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं। एक रॉड है, place between two fixed support, दो सपोर्ट के बीच में उसको फिक्स किया गया है, एंड इज हीटेड, फिर उसको गर्म किया जा रहा है। What type of stress is develop on rod, तो रॉड में किस टाइप का स्ट्रेस डेवलप होगा, वो कंप्रेस होगा, वो टेंसाइल स्ट्रेस होगा, या फिर शेयर स्ट्रेस या रिलेटिव स्ट्रेस होगा, कौन सा स्ट्रेस होगा, तो देखिए कंप्रेसिव स्ट्रेस होगा। कंप्रेसिव स्ट्रेस कैसे होता है, क्योंकि दोनों तरफ से सपोर्ट लगा है, अगर उसको आप हीट करेंगे तो वो क्या करेगा, कंप्रेस होगा, उस पर कंप्रेस फोर्स लगेगा, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कुछ चीज़ें दिया गया है, आप इसको समझ सकते हैं और पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट में यहाँ पे देखिए, next question, which of the following substance has the highest elasticity, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, यहाँ ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो इसको अच्छे से देख लीजिए। कह रहा है कि which of the following substance, ये जो रबर दिया गया है, कॉपर दिया गया है, स्पंज दिया गया है, स्टील दिया गया, ये सब्सटेंस है। हैज द हाईएस्ट elasticity, किसकी सबसे इलास्टिसिटी सबसे अधिक है, इलास्टिसिटी मीन्स उसका लेंथ में इंक्रीजमेंट सबसे अधिक होगा, वो सबसे अधिक फैलेगा। तो रबर, काफ़ी स्टूडेंट यहाँ पे, मैं भी पहले जब तैयारी करता था रबर लगाता था कि रबर भाई जितने ही उसको हम लोग खींचेंगे वो फैलेगा, तो रबर भी ज़्यादा नहीं फैलता। आप देख लीजिए, रबर को खींच के देख लीजिए, एक पॉइंट ऐसी आती है रबर ब्रेक कर जाती है, टूट जाती है। तो सबसे अधिक स्टील की होती है इलास्टिसिटी, सबसे अधिक स्टील की। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ ऑप्शन आप करेक्ट करेंगे। ये देखिए इसका ऑप्शन भी दिया गया है और इसके कुछ समझाए गए हैं। Highest value of elasticity from the given substance will be steel.
ये जो चारों ऑप्शन दिए गए ना, इलास्टिसिटी उसकी एक फिक्स पॉइंट होती है, फिक्स नंबर होता है, तो उसमें स्टील का सबसे अधिक है, तो ऑप्शन नंबर फोर्थ लगाएंगे और नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आएंगे। ये देखिए, ये क्वेश्चन आप देखिए, इफ ए बॉडी, कोई एक बॉडी है, कोई एक वस्तु है, completely regains its original shape and size after removal of an external deforming force, such body is known as. ये बॉडी कंप्लीटली, यहाँ यहीं से क्वेश्चन आप पकड़ेंगे, ये देखिए कह रहा है कंप्लीटली मतलब एकदम हंड्रेड परसेंट वो अपने ओरिजिनल फॉर्म में आ जाती है, तो वो हो गया परफेक्टली इलास्टिक बॉडी होना चाहिए, या फिर परफेक्टली प्लास्टिक, प्लास्टिक नहीं होना चाहिए, परफेक्टली प्लास्टिक होगा तो कुछ भी वापस नहीं आएगा। तो इसमें ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही लगाएंगे, कंप्लीटली परफेक्टली इलास्टिक बॉडी, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। यहाँ देखिए यही तो सही है, यहाँ पे थोड़ा सा एक्सप्लेन किया गया है, थोड़ा सा आप देख सकते हैं, कॉन्सेप्ट को डेवलप कर सकते हैं। From the above example we can see that if body regain its original position under external such as object are term as perfectly elastic subject object, तो ये वही ऑप्शन करेक्ट है फर्स्ट ही। तो इस क्वेश्चन को देखिए, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है। Ductility is the property of metal which is used make. Ductility means क्या होगा, वो टूटता नहीं है, वो फैलता रहता है, उसी को डक्टिलिटी बोलते हैं। एक ब्रिटलनेस बोला था, उसका मीन्स वो ब्रेक हो जाता है, तो यहाँ पे डक्टिलिटी कह रहा है। Ductility is the property of metal, एक मेटल की प्रॉपर्टी जो है वो डक्टिलिटी है। Which use to make, अब वो कौन सा इसमें आप सही लगाएंगे, तो थिन मेटल सीट हो गया, लॉन्ग वायर, सॉलिड स्फीयर तो करेक्ट एकदम गलत हो जाएगा क्योंकि इसकी डक्टिलिटी नहीं होती है तो ब्रेक हो जाता है। डेलिकेट मीन्स मुलायम होता है, ये भी नहीं होगा। अब आपके दो ऑप्शन बचते हैं, थिन मेटल सीट, थिन ये तो पतला ही है, अगर इसको आप डक्टिलिटी प्रॉपर्टी मेटल की इसको खींचा जाए तो ये तो टूट हो जाएगा ना, थिन है। Long wire option number second, ये ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन, लॉन्ग वायर। जब ये देखिए इसका एक्सप्लेन कुछ किया गया है, यहाँ पे देख सकते हैं आप। From the above explanation we can see that ductility of metal is the property that enable to be the draw out elongated appreciable extent before rupture occurs, because this property can create long metal wire. तो ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट हो जाएगा। Which one is the correct expression for Poisson's ratio. अब ये देखिए जो मैंने बताया था पॉइजन्स रेशियो में ये क्या चीज़ें होती हैं, पॉइजन्स रेशियो, पॉइजन रेशियो वही चीज़ें मैंने बताया था, उसके वॉल्यूम में भी चेंजेज हो जाती हैं, तो वॉल्यूम में चेंजेज हो जाएगा। वॉल्यूम में क्या चीज़ चेंजेज होती है, उसके डेल्टा लेंथ में भी चेंजेज होते हैं, तो वहाँ पे डीएल में भी चेंजेज हो रहा था, डीआर में भी चेंजेज हो रहा था। तो इसमें अगर ये D R, D R by R, ये देखिए डी आर बाई आर फिर उसके बाद लेंथ बाय डी एल, ये ऑप्शन सही हो सकता है, D R by D R ये तो नहीं सही होगा, D R by D L ये या आपका सेकंड ऑप्शन सही है या फिर फोर्थ ऑप्शन सही है। तो इसमें देखिए सेकंड ऑप्शन सही है, इसमें सेकंड ऑप्शन आप करेक्ट लगाएंगे, D R by R into capital L by delta L, delta L में भी चेंजेज होता है और डेल्टा आर में भी चेंजेज होते हैं, तो ये चीज़ हो जाएगा। ऑप्शन नंबर इसमें सेकंड ऑप्शन करेक्ट लगाएंगे, ये आप देख सकते हैं। From the above explanation we can see Poisson's ratio define lateral strain upon longitudinal strain. तो ये देखिए पॉइजन्स रेशियो को सिग्मा से शो ही करते हैं, ये देखिए lateral strain upon longitudinal strain, तो ये सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट में यहाँ देखिए एक क्वेश्चन और है, coefficient of restitution for perfectly elastic collision. Coefficient restitution दिया गया है परफेक्टली इलास्टिक कोलिजन का, परफेक्टली इलास्टिक कोलिजन कि कितना होता है तो एक होता है। परफेक्टली इलास्टिक कोलिजन का अगर कोफिशिएंट पूछेगा तो एक लगाएंगे, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट में एक दिया गया है। का जवाब आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। दो balls, two balls at same temperature collides what is conserve. अगर दो बॉल हैं मान लीजिए, दो गेंद है और सेम टेम्परेचर पे वो कोलाइड्स करते हैं मतलब टकराते हैं, तो व्हाट इज कंजर्व, तो उसमें क्या कंजर्व होता है, टेम्परेचर, काइनेटिक एनर्जी, मोमेंटम या वेलोसिटी। तो क्या चीज़ कंजर्व होता है ये आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे कमेंट करके, और फिर उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में मैं इसका आंसर भी बता दूंगा अगर आप आंसर नहीं बता पाएंगे। तो दो बॉल्स हैं सेम टेम्परेचर पे कोलाइड्स करते हैं, टकराते हैं, तो उसमें क्या कंजर्व होती है, टेम्परेचर या फिर काइनेटिक एनर्जी। दोनों देखिए मूवमेंट करेंगे तो काइनेटिक एनर्जी तो होगा ही, मोमेंटम उसमें कंजर्व होता है, वेलोसिटी। तो ऑप्शन नंबर चारों ऑप्शन में एक ऑप्शन करेक्ट है, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके इस क्वेश्चन का जवाब बताएंगे ना। काफ़ी चीज़ें हम लोग इस वीडियो में कवर किए हैं, नेक्स्ट वीडियो में और अच्छे से कवर करेंगे। आप लोग प्रीवियस वीडियो को ध्यान में रखते हुए अच्छे से रिवाइज करिए, और प्रीवियस वीडियो एकदम ज़ोरदार और शानदार हैं, सभी वीडियो आप देखिए। अरे यार हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन तो हो ही जाएगा, उतनी जितनी वीडियो है ना उतनी वीडियो आप लोग कर लीजिए, और कुछ वीडियो में जो इम्पोर्टेंट है वो कवर कर दूंगा, और जो एकदम इम्पोर्टेंट है वो भी कवर किया हूँ, और जो कुछ कहते हैं ना माइक्रो टीचिंग, जो एकदम सूक्ष्म चीज़ें हैं कि जो चीज़ें क्वेश्चन छूट जाती हैं वो लोग आप भी परफेक्ट चीज़ें बताया करिए, क्योंकि आप लोग एग्जाम दिए हैं ना तो आप लोग को भी नॉलेज है कि ऐसे क्वेश्चन पूछते हैं, तो आप लोग कुछ अपना शेयर किया करिए। और तो मैं मुझे तो जितना पता है तो हंड्रेड परसेंट प्रोवाइड कर दूंगा, एक सौ एक परसेंट सिलेक्शन हो जाएगा, चिंता ना करें, इधर उधर दौड़े नहीं, भागे नहीं, जितनी सात सौ आठ सौ वीडियो है उसको आप ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करें कि हो जाए। उतनी वीडियो अगर हो गई ना, सब चीज़ें अच्छे से कवर कर ले गए, नोट्स बना गए ले गए और नोट्स को रिवाइज कर ले गए बार बार, और क्वेश्चन प्रैक्टिस कर ले गए। क्वेश्चन प्रैक्टिस तो लाखों क्वेश्चन है, जाइए मॉडल क्वेश्चन पेपर भी काफ़ी कराए हैं, उसको आप करिए, एकदम मज़ा लीजिए, और कोई भी क्वेश्चन छूटना नहीं चाहिए जितनी चैनल पे कराई गई हैं, और समझिए उसको प्रॉपर फॉलो करिए, सिलेक्शन हो जाएगा। Thank.